आज का प्रश्न है तीसरी दुनिया। आखिर तीसरी दुनिया कहते किसको है? ट्वेल्थ क्लास का पहला चैप्टर का आज ये अंतिम प्रश्न मैं आपको बताने जा रहा हूं कि तीसरी दुनिया, ठीक से बैठो ना जी, तीसरी दुनिया होता क्या है? ठीक है, जब तीसरी दुनिया की बात है तो इसका मतलब पहली दुनिया भी होगी, इसका मतलब दूसरी दुनिया भी होगी, इसका मतलब तीसरी दुनिया भी होगी। समझ रहा है? ये तीनों के बारे में भी आप लोगों को मैं बताने के लिए जा रहा हूं, लेकिन इसके पहले मैं आप सबों को ये बता देता हूं कि ये तीसरी दुनिया जो कॉन्सेप्ट है, ये जो शब्द की जो संकल्पना है या विचार, तीसरी दुनिया जो शब्द या जो विचार जो आया ना, या विचार शीत युद्ध के दौरान आया था। कब आया था? शीत युद्ध के दौरान, जब दुनिया दो खेमे में बटा हुआ था। एक खेमा था अमेरिका के नेतृत्व में, दूसरा था सोवियत संघ के नेतृत्व में, और एक खेमा किसी के नेतृत्व में नहीं था, वह एक अलग थलग था। समझ रहा है? तो तीन ग्रुप आप इसको समझ लीजिए। तो तीन ग्रुप मतलब तीन दुनिया बसा हुआ था। एक अमेरिका के नेतृत्व में दुनिया बसा हुआ था, तो एक सोवियत संघ के नेतृत्व में दुनिया बसा हुआ था, तो एक तो किसी के नेतृत्व में दुनिया नहीं बसा हुआ था, अलगे हड़िया चढ़ाता था। तो तीन को हो गया कि नहीं? पहली दुनिया, दूसरी दुनिया और तीसरी दुनिया। आइए सबसे पहले आपको मैं बताता हूं पहली दुनिया के बारे में, उसके बाद धीरे धीरे जाएंगे दूसरी दुनिया, उसके बाद तीसरी दुनिया के बारे में आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, पहली दुनिया, पहली दुनिया इसमें अमेरिका, अमेरिका के नेतृत्व में, किसके नेतृत्व में? अमेरिका का नेतृत्व में शीत युद्ध के दौरान अमेरिका का नेतृत्व में जितना भी सारा देश था, तो अमेरिका जानबे करते हैं कि अमेरिका किसका समर्थक था? पूंजीवादी का समर्थक। किसका? पूंजीवादी का समर्थक था। पूंजीवादी कैपिटलिज्म का समर्थक था, पूंजीवादी का समर्थक था। तो ये जितने भी सारे पूंजीवादी समर्थक, जितने भी सारे जो देश थे और जो अमेरिका के साथ जो था, समझ रहे हैं, पूंजीवादी था, वह क्या था? आर्थिक रूप से, किसे? आर्थिक, सामाजिक, है ना, सामाजिक, राजनीतिक, है ना, राजनीतिक, सामरिक, है ना जी, सामरिक, शैक्षिक, मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये जो देश जो था, पहली दुनिया के देश उसको कहते हैं, समझते जाइए, पहली दुनिया का देश उसको कहते हैं जो अमेरिका का नेतृत्व में था शीत युद्ध के दौरान।
और वे सारे देश थे अमेरिका का नेतृत्व जो आर्थिक रूप से, शैक्षिक रूप से, राजनीतिक रूप से, सामरिक रूप से हर एक स्तर से क्या था, मजबूत था। कहने का मतलब आप एक शब्द में समझ लीजिए कि तीसरी पहली दुनिया के साथ वे सारे देश था जो विकसित देश था। कौन देश था? जो विकसित था। विकसित कौन था? जो सारा विकसित देश था। विकसित मतलब डेवलप कंट्री जो था उसको सब क्या कहा गया? पहली दुनिया का देश कहा गया था। समझ रहा है? पहली दुनिया का देश, समझ रहे हैं जी? इसमें क्या है, इसमें एक चीज को और मैं आपको बता देता हूं। अमेरिका के नेतृत्व में जो पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था जो थी, इसके साथ जितने भी सारे जो देश जो था वे सब आर्थिक रूप से, शैक्षिक रूप से, सामरिक रूप से, राजनीतिक रूप से काफ़ी ज़्यादा मजबूत था और ये सारे सब मजबूत थे और ये सब अमेरिका का समर्थन में था, जिसके वजह से इन सभी देशों के साथ जो जो था अमेरिका के साथ इन सभी देशों को क्या कहा गया, पहली दुनिया का देश कहा गया। इसके अंतर्गत कौन कौन सा देश था, जान रहे हैं? इसके अंतर्गत कौन कौन सा देश था? जैसे इसके अंतर्गत, अरे तार यार फंस जा रहा है, जैसे इसके अंतर्गत कौन कौन सा देश था? ऑस्ट्रिया था, है ना जी, ऑस्ट्रिया था। कौन था? जर्मनी था, जर्मनी था, लग्जमबर्ग ना, लग्जम लग्जमबर्ग था, आ, ये क्या था, और इसमें क्या बोलते हैं उसको जी, लग्जम, स्विट्जरलैंड था, है ना जी, स्विट्जर स्विट्जरलैंड था। ये सारे देश क्या कहलाते हैं? पहली दुनिया का देश कहलाता है। कोई अब आपको समझ में आ गया ना? हाँ, जो नहीं जानते वो बोल देता हाँ हाँ तू तीसरी दुनिया में रहता है, हमरा पता है। तीसरी दुनिया में रहता है पता, मतलब वो इस भावना से कह रहा है कि तीसरी दुनिया का मतलब होता है कि शायद चकाचौंध वाली दुनिया। अरे तीसरी दुनिया का मतलब होता है जहां पर हर एक चीजों का अभाव होता है, कोई भी मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध नहीं होती है सही तरीके से, उसको तीसरी दुनिया कहते हैं। हालांकि इसमें भी बताएंगे। तो ये समझ में आ गया? ऑस्ट्रिया, जर्मनी, लग्जमबर्ग, स्विट्जरलैंड, ये सारे देश किस देश के थे? पहली दुनिया के देश कहलाते हैं। समझ में आ गई ना बात? ये सारे देश कौन कौन से कहलाएंगे? पहली दुनिया का देश कहलाता है। ठीक है जी, पहली दुनिया का देश कहलाता है। चलिए आपको हम बता रहे हैं अब कौन सा दूसरी दुनिया का देश, दूसरी दुनिया का देश। अब आपको समझ में आ गया होगा, जब ये सारा देश अमेरिका के साथ पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के साथ समर्थक में था, तो इसका मतलब दूसरी दुनिया के देश जितने भी सारे थे वे सारे देश, इसका मतलब सोवियत संघ के नेतृत्व में था। तो सोवियत संघ के नेतृत्व में जितने भी सारा जो देश था ना, तो उस वक्त उसको दूसरी दुनिया का देश कहा गया। समझ रहे जी? दूसरी दुनिया का देश ये किसके समर्थक में था? सोवियत संघ, सोवियत सोवियत संघ। इसके पास भी यह भी राजनीतिक रूप से, आर्थिक रूप से, शैक्षिक रूप से, सामरिक रूप से हर एक स्तर से यह भी मजबूत था। मैं इस बात को नहीं कह रहा हूं कि मजबूत नहीं था, लेकिन कहने का मतलब अमेरिका का, अमेरिका के नेतृत्व, अमेरिका की तुलना में यह थोड़ा क्या था, कम था। समझ रहे जी? अमेरिका की तुलना में यह थोड़ा क्या था, कम था। ये कम मजबूत था। किसकी तुलना में? ये पूंजीवादी देशों की तुलना में ये थोड़ा सा कम था। मतलब इसको आप कह सकते हैं कि ये एकदम बिल्कुल क्या था, विकसित था। और ये था क्या, ये विकासशील था, ये विकास कर रहा था, विकासशील था, ये डेवलपिंग था इसमें, है ना जी। ये क्या कर रहा, कर रहा था, डेवलपिंग कर रहा था। तीन सारे देशों को क्या कहा गया, दूसरी दुनिया का देश कहलाया। ये सभी देश दूसरी दुनिया का देश कहलाया। समझ में आ रहा है? दूसरी दुनिया भी समझ गया। अब दूसरी दुनिया में आखिर ऐसा कौन कौन सा देश इसमें शामिल था, बोलो जी, बोलो। दूसरी दुनिया में कौन कौन सा देश शामिल था? हाँ, हाँ, ऑस्ट्रिया था, ऑस्ट्रिया, पागल हो गई क्या रे? दूसरी दुनिया ना, गलत बोल रहे हो आप लोग। कौन कौन सा देश था इसमें? रूस था, यूक्रेन अभी जो दोनों लड़ रहा है, है ना, यूक्रेन था, तंजानिया था, इसमें लातविया था, लातविया था, इसमें बेलारूस था, है ना जी, बेलारूस, कुल 15-16 देश था इसके साथ। तो ये सभी विकासशील था। इन सभी देशों की तुलना में ये थोड़ा क्या था, विकासशील था, इसलिए इसको कहा गया दूसरी दुनिया का देश कहा गया। समझ में आ रही बात? दूसरी दुनिया का देश कहा गया। आपको इस प्रकार से याद रखना है, पहली दुनिया का देश वे सारे देश कहलाया जो अमेरिका का नेतृत्व में था, अर्थात वे सभी विकसित देश थे। दूसरी दुनिया के देश वे सारे देश कहलाया जो सोवियत संघ के नेतृत्व में समाजवादी विचारधारा का नेतृत्व कर रहा था, वे सभी सब विकासशील थे, डेवलपिंग था। जैसे कौन? रूस, यूक्रेन, तंजानिया, लातविया, बेलारूस और भी बहुत सारे, कुल टोटल सोवियत संघ के साथ 15-16 देश था ना, तो वे सभी के सभी देश कहलाते थे, दूसरी दुनिया का देश कहलाता था। अब आते हैं, आपको हम बता रहे हैं तीसरी दुनिया का देश। आप लोगों को एक अगर सवाल अगर पूछा जाए, अगर आप लोगों को एक सवाल पूछा है कि भारत पहली दुनिया में है कि दूसरी दुनिया में है कि तीसरी दुनिया में है? तीसरी दुनिया में। अरे छोटा लोग कल नहीं बताए थे, जब शीत युद्ध जब चल रहा था तो भारत अलग थलग था, गुट निरपेक्ष में था, वो किसी के साथ शामिल नहीं था। उस वक्त सचमुच में भारत की हालात बहुत ज़्यादा खराब थी। आधे से अधिक जनसंख्या के पास खाने का दो वक्त का भोजन भले नहीं था। किसी तरह से देश की अर्थव्यवस्था रेंगते हुए चल रहा था। तो शीत युद्ध के दौरान भारत गुट निरपेक्ष में था, अर्थात आप कह सकते हैं शीत युद्ध के काल में भारत तीसरी दुनिया के श्रेणी में था। लेकिन अभी अगर वर्तमान परिप्रेक्ष्य में अगर कहा जाए, अभी के वर्तमान परिप्रेक्ष्य में अगर कहा जाए तो भारत तीसरी दुनिया के श्रेणी में नहीं आता है। भारत अभी जो है पहली, पहली नहीं दूसरी दुनिया की श्रेणी में आता है, जो बहुत ही जल्द भारत पहली दुनिया की श्रेणी में आ जाएगा। समझ रहे हैं जी बात को? तो भारत तीसरी दुनिया के श्रेणी में कब था? जब शीत युद्ध जब चल रहा था उस वक्त भारत की स्थिति अच्छी नहीं थी। लेकिन अभी भारत काफी ज्यादा विकसित कर गया भाई। क्या दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश है, ताकतवर, अमेरिका के साथ सबसे बड़ा व्यापारिक संबंध है भारत का। तो भारत की भी परिस्थिति अभी नहीं रह गई, इसलिए भारत अभी दूसरी दुनिया के श्रेणी में आता है, तीसरी दुनिया के श्रेणी में नहीं आता है। अब आता है तीसरी दुनिया। तो भारत उस वक्त तीसरी दुनिया में आता था, जरूर जरूर आता था तीसरी दुनिया, क्योंकि हमने अभी परिस्थिति को हमने बता दिया। तो कहने का मतलब कि पहली दुनिया में वे सारे देश आता था जो अमेरिका के साथ शामिल था और विकसित था। दूसरी दुनिया में वे सारे देश आते थे जो सोवियत संघ के साथ था और विकासशील था। और तीसरी दुनिया में वे सारे देश आते थे, उन सभी देश को तीसरी दुनिया के देश कहेंगे, जो ना अमेरिका के नेतृत्व में था उस वक्त और ना ही सोवियत संघ के नेतृत्व में था, बल्कि ये सारे लोग, इसमें भारत भी था ना, इसमें भारत भी था, है ना जी, इसमें भारत भी था। तो इसके साथ भारत उस वक्त तीसरी दुनिया की श्रेणी में था, क्योंकि ये सभी भारत जो है ना सोवियत संघ के नेतृत्व में था, गुट में था, और नहीं अमेरिका के गुट में था, नहीं अमेरिका के सैनिक गुट में भारत शामिल था और नहीं सोवियत संघ के सैनिक गुट में भारत शामिल था। अर्थात ये सभी लोग क्या था, एक अलग थलग था। मतलब इन लोगों की क्या था, इसमें कौन कौन सा आ जाएगा, भारत है, इसमें भारत आ जाएगा, मिस्र आ जाएगा, बोलो जी मिस्र, हाँ मिस्र, मिस्र, युगोस्लाविया है ना, युगोस्लाविया, मलेशिया, मलेशिया, अफगानिस्तान, ये सारा देश आएगा, बहुत सारा देश है इसमें भी। तो ये सभी उस वक्त तीसरी दुनिया का देश कहलाता था। भारत इससे निकल गया है, इसमें आ गया, लेकिन चोटा लोग ये सब, चाहे मिस्र की बात करो, युगोस्लाविया की बात करो, मलेशिया की बात करो, अफगानिस्तान की बात करो, भूटान की बात करो, चाहे फिर इन सभी देशों की बात करो, ये सब के सब अब ही अब सब सब तीसरी दुनिया की श्रेणी में भी, भी आता है। समझ रहे हैं? भारत उस वक्त तीसरी दुनिया की श्रेणी में इसलिए आता था कि भारत की आधे से अधिक जनसंख्या के पास दो वक्त का भोजन सही से नहीं मिलता था, आधे से अधिक जनसंख्या के पास शरीर ढकने के लिए पूरी तरह से वस्त्र नहीं था उस वक्त। पैंट है तो शर्ट नहीं, शर्ट है तो पैंट नहीं। जब तक शर्ट सिलाया तब तक पैंट में फट गया, जब तक पैंट सिलाया तब तक शर्ट ही खत्म हो गया। उस जमाने में आ, देखो गार्जियन लोग बुतरू लोगों का कपड़ा बड़ा बड़ा सिलाता था, बड़ा बड़ा, सच कहते हैं, बड़ा बड़ा सिलाता था कि अरे बड़ा होगा ना तब तक तुमको क्या होगा, तब तक तुमको ये कपड़ा अटता रहेगा, बनेगा, छोटा नहीं होगा। जमाना आजकल इतना बदल गया कि आजकल लोग छोटके पहनना पसंद करते हैं, उटांग रहता है, लड़का हो लड़की हो सबका पैंटा भी उटांगे देखते हैं, हाइट ज्यादा पैंट का हाइट कम होती है, है ना, स्टाइल है ये। क्या अरे स्टाइल देखना है तो चल जाइए चेन्नई के मरीना बीच में, आगे नहीं बोलेंगे, समझ रहे जी? हाँ क्या समझ गया जी तीसरी दुनिया। तो अगर आपको कोई कहता है कि ये तीसरी दुनिया में रहता है तो समझ जाएगा ना कि तीसरी दुनिया का मतलब हाँ भाई। <laughs> अरे पहली बार हम कैमरा के सामने हमको छींक आई है यार, पहली बार इसमें भी आप लोग मजाक उड़ा रहे हो, अजीब हालत है। समझ गए? <laughs> ठीक है, समझ गए, चलिए हटाइए।